Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 13 अप्रैल 2022 है, तो आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आगे बढ़ने से पहले जानकारी है तेजस 3 जो कि प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स है 2022 के लिए। आप इस कोर्स को नो कॉस्ट ईएमआई में ले सकते हैं। जब भी आप ईएमआई लेते हैं तो कोर्स की फीस थोड़ी बढ़ जाती है, बट यहाँ नहीं बढ़ेगी। आप दो इंस्टॉलमेंट में अपनी फीस पे कर सकते हैं। कोर्स को अवेल करने के लिए आप video dot only I A S dot in पे जा सकते हैं। जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर यहाँ मेल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, पहला आर्टिकल देखते हैं, that is of state energy and climate index. एक इंडेक्स है जो राज्यों में एनर्जी और क्लाइमेट को लेकर जो डेवलपमेंट्स उन्हें हैं, होते हो रहे हैं उन्हें ट्रैक करेगा। Niti Aayog ने इस इंडेक्स को लॉन्च किया है। इसे आप शॉर्ट में सेकी बोल सकते हैं, state energy and climate index. ये पहला इंडेक्स है जो राज्यों में और यूटीज में ट्रैक कर रहा है कि क्लाइमेट चेंज को लेकर या फिर एनर्जी सेक्टर में राज्य किस प्रकार से एफर्ट्स लगा रहे हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव है कि हम स्टेट्स को रैंक करें उनके एफर्ट्स यानी कि प्रयासों के आधार पर कि वो एनर्जी एक्सेस कैसे इंप्रूव कर रहे हैं, एनर्जी के कंजम्पशन को कैसे इफिशिएंट बनाया जा रहा है, एनर्जी इफिशिएंसी कैसे मेंटेन हो रही है और हम एनवायरनमेंट को बचाने की कोशिश किस प्रकार से कर रहे हैं। फर्दर हमें मदद भी करनी है राज्यों की ताकि स्टेट लेवल पे हम अफोर्डेबल, एक्सेसिबल, इफिशिएंट और क्लीन एनर्जी की ओर आगे बढ़ सकें। इसके अलावा हमें एक हेल्दी कंपटीशन को भी इनकरेज करना है राज्यों के बीच में कि वो राज्य तो ज़्यादा अच्छा एनर्जी के फील्ड में कर रहा है या क्लाइमेट की फील्ड में कर रहा है तो हमें भी करना चाहिए। काइंड ऑफ कंपटीशन आएगा जिससे हमें पॉजिटिव आउटकम्स मिलेंगे। टोटल हैं 6 पैरामीटर्स। पहला है डिस्कॉम परफॉर्मेंस, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने वाली कंपनीज हैं वो कितनी इफिशियंसी से वर्क कर रही हैं। Access, affordability and reliability of energy, जो एनर्जी सोर्सेस हमारे पास अवेलेबल हैं वो कितने रिलायबल हैं और कितने अफोर्डेबल हैं, बहुत महंगे तो नहीं हैं। क्लीन एनर्जी इनिशिएटिव्स किस प्रकार से राज्य ले रहे हैं, एनर्जी का जो भी यूज हो रहा है वो कितना इफिशियंट है, एनवायरमेंट को हम पोल्यूट तो नहीं कर रहे, नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे और कौन से नए इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। यहाँ पर राज्यों को उनके साइज के आधार पे और ज्योग्राफिकल डिफरेंसेस के बेसिस पे larger states, smaller states and UTs में कैटेगराइज करके उनका इवैल्यूएशन किया जाएगा। बड़े राज्यों को छोटे राज्यों के साथ कंपेयर करना भी तो उचित नहीं है ना। बड़े राज्यों में नंबर 1 पे रहा गुजरात, फिर नंबर आया केरला और पंजाब का। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और झारखंड ये अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, बॉटम में है। स्मॉलर स्टेट्स में गोवा ने टॉप किया है, फिर नंबर त्रिपुरा और मणिपुर का भी आता है। यूटीज में टॉप पर रहा चंडीगढ़, फिर number Delhi, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli का आता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हेलिना के बारे में है। हेलिना ये एक्चुअली में हेलीकॉप्टर वर्जन है नाग मिसाइल्स का, मतलब वो नाग मिसाइल्स जिन्हें हेलीकॉप्टर से फायर किया जा सकता है। ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स होती हैं, मतलब हम इनका इस्तेमाल करके दुश्मन के टैंक्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। अभी हाल ही में हेलिना को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है पोखरन से। नाग तो फंक्शनल है, हम उसका हेलीकॉप्टर वर्जन तैयार कर रहे हैं। इसे डीआरडीओ ने डेवलप किया है, जो उनका missile and strategic system cluster है डीआरडीओ का, उसी के तहत इसे डेवलप किया गया है। तो हेलिना का मतलब तो आपको क्लियर ही है, मतलब वो नाग मिसाइल्स जिनको हम हेलीकॉप्टर से फायर कर सकते हैं। ये fire and forget class anti tank guided missiles हैं। फायर करके भूल जाइए, वो अपने टारगेट को हिट करेंगे। एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर यानी कि जो ए एल एच हैं उनमें इसका इस्तेमाल किया जाएगा। ये सात किलोमीटर की रेंज को कवर कर सकता है। सभी प्रकार के वेदर में, दिन में, रात में कैपेबल है बैटल टैंक्स को डिफीट करने में। फर्दर ये किसी भी प्रकार के चॉपर से हम इंटीग्रेट कर सकते हैं, चाहे वो आर्मी से एसोसिएटेड हो या एयरफोर्स से। वैसे एयरफोर्स में जिस नाग मिसाइल का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम ध्रुवास्त्र बोलते हैं। ठीक है, जो मिसाइल है वो डायरेक्टली हिट मोड में जाती है और उसके बाद टॉप से अटैच कर देती है जो भी उसका टारगेट है। इंफ्रारेड इमेजिंग सीकर लगा होता है जो इसे बहुत ज़्यादा एडवांस वेपन बना देता है, जो गाइडेड होकर अपने टारगेट को हिट करने की कैपेसिटी रखता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक्सियम वन मिशन के बारे में है। पहला प्राइवेट मिशन है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे गया। इसके पहले भी प्राइवेट मिशन गए हैं, लेकिन वो लो अर्थ ऑर्बिट में जाकर यूँ चक्कर लगा के वापस आ गए थे। उन्होंने जाके इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में खुद को डॉक नहीं किया था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ है। एक्सियम वन मिशन जो गया है ये पहला प्राइवेट मिशन है जिसने खुद को डॉक किया है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। ये first all private astronaut mission है। यूएस बेस्ड कंपनी जो एक्सियम स्पेस है उसने इस मिशन को भेजा है। मिशन को लॉन्च किया गया नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से, जो कि फ्लोरिडा में लोकेटेड है, और ये space X crew Dragon Endeavour के तहत जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको लेकर गया। पर्पस यही है कि एस्ट्रोनॉट्स एक हफ्ते का समय लगभग इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे बिताएँगे, जिसके दौरान साइंटिफिक रिसर्च, आउटरीच और कमर्शियल एक्टिविटीज को ध्यान में रखा जाएगा। एक्सियम स्पेस की बात करें तो ये एक कंपनी है जो बेसिकली फोकस करती है स्पेस ट्रेवल पे, कोशिश करती है कि स्पेस ट्रेवल को कमर्शियली अवेलेबल बनाया जाए, मतलब कोई पैसा देके स्पेस पे जा सके। इसके अलावा ये स्पेस की अंडरस्टैंडिंग को भी इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं कि जब कोई एस्ट्रोनॉट जाता है वहां पे तो ह्यूमन बॉडी पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो रिसर्चर्स इस संबंध में रिसर्च भी कर पाएँगे। हमारा next article time release study के बारे में है। Central board of indirect taxes and customs यानी कि सीबीआईसी ने टाइम रिलीज स्टडी को जारी किया है। नाम पर ध्यान दीजिएगा, टाइम और रिलीज मतलब रिलीज होने में कितना समय लग रहा है, इसी की स्टडी है। क्या रिलीज होता है? देखिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कार्गो शिप्स आते हैं।
तो जो कार्गो शिप्स आ चुके हैं उनको क्लियरेंस देने में कितना टाइम लगता है कि अगर इंपोर्ट हुआ है तो वो इंपोर्ट देश में कन्वे हो सके, चला जाए, ट्रांसपोर्ट हो सके, एक्सपोर्ट होना है तो वो एक्सपोर्ट हो जाए। इस प्रोसेस में, क्लियरेंस के प्रोसेस में कितना टाइम लग रहा है उसे ही कहा जा रहा है या उसे ही एनालाइज किया जा रहा है टाइम रिलीज स्टडी में। इस एक्सरसाइज को इस बात को संज्ञान में लेकर रखा जाता है कि जो हमारी स्ट्रेटेजिक कमिटमेंट है कि हम ग्लोबल ट्रेड को इंप्रूव करेंगे, तो अगर हम कार्गो शिप्स को बहुत लंबे समय तक होल्ड करके रखेंगे तो फिर ग्लोबल ट्रेड इंप्रूव कैसे करेगा। इसलिए जरूरी है कि हम परफॉर्मेंस को मेजर करें कि आखिर कार्गो क्लियरेंस प्रोसेस में इंटरनेशनल ट्रेड में कितना टाइम लगता है। जो टाइम डब्ल्यूटीओ ने रिकमेंड कर रखा है या डब्ल्यूसीओ ने, यानी कि वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन ने, क्या हम उसको फॉलो कर पाते हैं। मेथड अडॉप्ट किया जाता है एवरेज कार्गो रिलीज टाइम के लिए कि एक बार जो कार्गो है अगर वो पहुंच गया पोर्ट पे तो फिर कस्टम स्टेशंस उसे कितने टाइम में क्लियर करते हैं एक्सपोर्ट या इंपोर्ट के लिए। यहां पर पोर्ट्स को चार कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, sea ports, air cargo complexes यानी कि ACC, inland container depot ICD और इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट यानी कि आईसीपी। ये पोर्ट्स मिलकर 80% जो इंपोर्ट डॉक्यूमेंट है उसे हैंडल करते हैं और 70% एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स हैंडल करते हैं। तो फाइंडिंग्स में क्या निकल के आया है, कार्गो रिलीज टाइम इंप्रूव हुआ है अगर आप पहले से तुलना करेंगे तो। जो एसीसी है, एसीसी का मतलब हमने यहाँ पे डिस्कस किया था, that is air cargo complexes, उसमें 16% की इफिशियंसी मिली है, 16% कम टाइम लग रहा है। वहीं आईसीडी और सी पोर्ट में 12% कम टाइम लग रहा है, आईसीपी में भी 2% टाइम कम लगने लगा है। हमने टारगेट्स बनाए थे national trade facilitation action plan के तहत 2023 तक हम आईसीपी की कैटेगरी में यानी कि इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे जो भी क्लियरेंस रिक्वायर्ड होता है उसमें 100% टारगेट अचीव कर लेंगे और बाकी कैटेगरीज में 75% टारगेट अचीव करने की उम्मीद है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल EBCAS project के बारे में है। पार्लियामेंट्री कंसल्टेटिव कमेटी जो कि सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के साथ अटैच्ड होती है, उन्होंने इस प्रोजेक्ट पे चर्चा की। जो बीसीएएस है यानी कि bureau of civil aviation security, इसके ऊपर जिम्मेदारी है कि नेशनल एविएशन सिक्योरिटी प्रोग्राम को स्टैब्लिश, डेवलप, इंप्लीमेंट, मेंटेन और रिव्यू करें कि वो बढ़िया से काम कर रहा है कि नहीं, हमारा एविएशन सेक्टर सेफ है या नहीं। ये सिविल एविएशन ऑपरेशंस को अनलॉफुल इंटरफेरेंस से बचाता है, थ्रेट्स को टैकल करता है, सेफ्टी को इंश्योर करता है, रेगुलरिटी और इफिशियंसी भी फ्लाइट्स पर जो होती है उसे भी फोकस करता है। अभी इसे EBCAS में कन्वर्ट कर दिया गया है, मतलब इसे ई Governance के अंडर में ला दिया गया है। यहां पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से सभी स्टेक होल्डर्स इस प्रोजेक्ट में इंगेज हो पाएंगे। ये एग्जिस्टिंग प्रोसेस को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करेगा, ट्रांसपेरेंट और यूजर फ्रेंडली बनाएगा। फर्दर जो सारी प्रक्रिया होगी वो डिजिटल हो जाएगी, फास्ट अप्रूवल्स मिलेंगे और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी इससे बढ़ावा मिलेगा। हमारा next article megalithic stone jars के बारे में है जिन्हें आसाम में खोजा गया है। आसाम के दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में कई सारे मेगालिथिक स्टोन जार यानी कि पत्थर के बर्तन खोजे गए हैं।
उम्मीद है इस तरीके से कि India का जो आसाम का रीजन है वो साउथ ईस्ट एशिया से जुड़ा रहा होगा किस कल्चरली किसी भी तरीके से। सेकेंड मिलेनियम बीसी यानी कि आज से 2200 साल पहले। ये जार कुछ ऐसे दिखते हैं। पत्थरों को बीच में से एक बर्तन नुमा आकृति दे दी जाती है। इसमें वो संभवतः अपनी ग्रीन्स या फिर कोई अन्य सामान स्टोर करके रखा करते होंगे। Megalithic stone jars for the first time 1929 में देखे गए थे, जब British civil servant James Philip Mills और जॉन हेनरी हटन ने इसे खोजा था। उसके बाद दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट में आसाम के छह साइट्स खोजी गई। काफी लंबे समय तक डिस्कवरी बंद रही। 2014 में अगेन डिस्कवरी को शुरू किया गया। 2016 में हमें दो नई साइट्स मिली और 2020 में छह नई साइट्स खोजी गई। जो नुचू बोंगलो है वहां पर हमें 546 स्टोन जार्स मिले हैं। उम्मीद ये की जाती है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टोन जार साइट है। ये स्टोन जार्स कई सारे तो बिल्कुल लंबे और कुछ सिलिंड्रिकल हैं, as you can see that in the image. Further कुछ तो पूरी तरीके से जमीन के ऊपर हैं, कुछ को आधा जमीन में गाड़ा गया है या फिर हो सकता है समय के साथ मिट्टी से वो कवर हो गए हों। 3 मीटर हाई और 2 मीटर वाइड इस प्रकार के हमें डेकोरेटिव कार्विंग वाले जार भी मिले हैं। स्टडी ये बताती है कि कुछ ऐसे ही सिमिलर जार हमें लाओस और इंडोनेशिया में भी मिले हैं। दो साइट्स हैं जहां पर सिमिलर जार मिले हैं, तो इससे ऐसा लगता है कि मे बी वो कल्चरली लिंक्ड रहे हों। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गिलगिट बाल्टिस्तान के बारे में है। गिलगिट बाल्टिस्तान में मैसिव प्रोटेस्ट देखा गया है पाकिस्तान के खिलाफ। वहां के लोगों का कहना है कि पाकिस्तान की अथॉरिटीज जबरदस्ती उनके गांवों की जमीनों को हड़प रहे हैं और वहां के नेचुरल वेल्थ का आवश्यकता से अधिक एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं। गिलगिट बाल्टिस्तान की बात करें तो देखिए यहाँ पे जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है इससे बिल्कुल लगता हुआ ये एक रीजन है गिलगिट बाल्टिस्तान का, जो कि जम्मू एंड कश्मीर इसी का हिस्सा है, जिसे अभी पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया हुआ है। नॉर्थ में ये चाइना से जुड़ता है, फर्दर अफगानिस्तान से जुड़ता है। साउथ ईस्ट में जो हमारा यूटी है वर्तमान का जम्मू एंड कश्मीर, जो यूटी अभी बनाया गया है उससे ये कनेक्ट होता है। जो ज्योग्राफिकल बाउंड्री है यहां पर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से भी इसकी जुड़ती है, मतलब कश्मीर का वो हिस्सा जिसे पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है। इसके पहले जो जम्मू एंड कश्मीर नाम का एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था जिसने भारत के साथ खुद को जोड़ लिया था जब देश आजाद हुआ, ये गिलगिट बाल्टिस्तान का रीजन भी उसी का हिस्सा था। पाकिस्तान ने 4 नवंबर 1946-47 को इस रीजन पे कब्जा जमा लिया था जब उनके ट्राइबल मिलिशियाज और उनकी आर्मी ने अटैक किया था जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर इस रीजन से होकर पास होता है और पाकिस्तान इसे अपना पांचवां प्रोविंस बना रहा है। चार प्रोविंस वहां पर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध हैं।
India ने बहुत ही क्लियरली ये बोल के रखा हुआ है कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के साथ साथ गिलगिट बाल्टिस्तान भी जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा है और इंटीग्रल पार्ट है India का। हमारा next article intelligent transportation system endeavour for Indian cities initiative के बारे में है। ट्रांसपोर्टेशन, गाड़ियों की आवाजाही, उसमें हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें। इसके लिए मेती ने भी हाल ही में तीन सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस लॉन्च किए हैं। मेती का फुल फॉर्म है ministry of electronics and information technology. ये इस इनिशिएटिव का सेकंड फेज है। इसका उद्देश्य यह है कि हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा दें, कोलैबोरेट करें IIT Bombay, IIT Madras, IISc Bangalore और सीडैक के साथ। हम एक इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप करें जहां पर हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें ट्रांसपोर्टेशन को बेहतर बनाने के लिए। इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में बेसिकली हम public transport planning and operational management सभी को शामिल कर लेते हैं, जहां पे हम कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करते हैं। तीन सॉफ्टवेयर डेवलप किए गए हैं। पहला है on board driving assistance and warning system और ओडाफ्स। ये आसपास के एरिया को एनालाइज करता है नेविगेशनल सेंसर्स के माध्यम से। इससे ये रोड एक्सीडेंट को अवॉइड कर सकता है। रडार सेंसर्स इस्तेमाल करती हैं व्हीकल्स इसमें। दूसरा है bus signal priority system BSPS। इसमें कंजेशन को ट्रैक कर सकता है, कौन सा रूट जहां पर अगर बस वगैरह जाती है तो फंस जाएगी, निकल नहीं पाएगी, तो उन्हें रूट बताएंगे कि आप इस रूट से जाइए जिससे बसेस वगैरह का फास्टर मूवमेंट देखा जाएगा। तीसरा है कॉमन स्मार्ट आईओटी कनेक्टिव या कॉस्मिक। ये व्हीकल्स के मूवमेंट को मॉनिटर करेगा जिससे हम ट्रैकिंग को फैसिलिटेट कर पाएंगे और रोड एक्सीडेंट्स वगैरह को भी ट्रैक करना आसान होगा। रिवीजन करते हैं। State energy and climate index Madhya Pradesh ने टॉप किया, गलत है, गुजरात ने टॉप किया है। टाइम रिलीज स्टडी, ये कार्गो क्लियरेंस के प्रोसेस को एसेस करता है, ये तो सही है। मेगालिथिक स्टोन जार केरला में खोजे गए, गलत है, आसाम में। गिलगित बाल्टिस्तान नॉर्थ में चाइना से और अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान से ये वेस्ट में लिंक होता है, ठीक है, चाइना से नॉर्थ में होता है और कश्मीर से साउथ ईस्ट में, that's true. Intelligent transportation system endeavour for Indian cities initiative, ये फॉल्स है because ये मेती में आता है, ministry of road transport and highways में नहीं, ठीक है। अगर मैंने वहां पर अफगानिस्तान को नॉर्थ में बता दिया था तो आप उसे वेस्ट में कनेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, सो दैट्स ट्रू. तो आज का सेशन यहां पे समाप्त करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।